नमस्कार, मैं राकेश और आप मुझे सुन रहे हो TAX JUNCTION पर। तो दोस्तों, अगर आप किसी हाउसिंग सोसाइटी में रहते हो और वो सोसाइटी में जो आपकी बिल्डिंग है वो बिल्डिंग अगर पुरानी हो गई तो आपकी सोसाइटी बिल्डर के साथ डेवलपमेंट एग्रीमेंट करती है। मतलब आपकी पुरानी बिल्डिंग गिराने के लिए आप बिल्डर को बोलते हो और उसको बोलते हो नए से बिल्डिंग बना दो और हमें हमारा फ्लैट का शेयर दो। ये आप एग्रीमेंट करते हो, मतलब आप बिल्डर को ट्रांसफर करते हो रीडेवलपमेंट राइट। बिल्डर को अधिकार देते हो आपकी सोसाइटी गिराने का और नए से बिल्डिंग बनाने का। तो उसी के चलते आपको Stamp duty भरनी पड़ती है। और दूसरी बार आपको Stamp duty भरनी पड़ती है जब बिल्डर पूरी की पूरी बिल्डिंग नए से बनाता है और नए से बनने के बाद आपको पीएए करना पड़ता है, मतलब परमानेंट ऑल्टरनेट अकोमोडेशन एग्रीमेंट आपको करनी पड़ती है। मतलब ये एग्रीमेंट होती है बिल्डर और जो ओरिजिनल फ्लैट ओनर्स होते हैं उनके बीच में एग्रीमेंट होती है, तब भी आपको Stamp duty भरनी पड़ती है। मतलब दो बार Stamp duty भरनी पड़ती है, एक जब बिल्डिंग गिरा के नए बिल्डिंग का नई बिल्डिंग बनाना और दूसरा जब नई बिल्डिंग बन जाती है तो पुराने जो फ्लैट ओनर्स होते हैं उनको वापस से फ्लैट का अलोकेशन करना, उस समय भी Stamp duty भरी जाती है। तो उसी के चलते एक पिटीशन दाखिल हुआ है बॉम्बे हाई कोर्ट में। क्योंकि पिटीशन दाखिल होना भी जायज है, क्योंकि 2015 के पहले क्या होता था कि 2015 में एक सर्कुलर आया, 23 जून 2015 में एक सर्कुलर आया। वो सर्कुलर पास किया गया था inspector general of registration and controller of stamps Maharashtra state, इनकी तरफ से एक सर्कुलर आया था 23 जून 2015 को। उसके बाद 30 मार्च 2017 को भी एक सर्कुलर आया और उसमें तरह-तरह के क्लैरिफिकेशंस दिए गए थे। अब ये दोनों सर्कुलर आने के पहले का सिनेरियो पूरा अलग होता था। मतलब जो पीएए की हम बात कर रहे थे, पीएए मतलब जो पोजीशन दिया जाता है पुराने ओनर्स को, जिसको हम बोलते हैं परमानेंट ऑल्टरनेट अकोमोडेशन एग्रीमेंट, जो किए जाते हैं वो एग्रीमेंट के लिए सिर्फ रजिस्ट्रेशन होता था 100 रुपए के स्टैम्प पेपर पर। लेकिन जो नया आ गया सर्कुलर 23 जून 2015 और 30 मार्च 2017 को, उसमें ऐसा बोला गया था कि जब तीन पार्टी रहेंगे तो ही Stamp duty नहीं देनी पड़ने वाली है, बाकी टाइम पे आपको Stamp duty देने पड़ने वाली है। मतलब एग्रीमेंट सोसाइटी ओरिजिनल ओनर और डेवलपर के बीच में रहेगी तो ही Stamp duty भरने की जरूरत नहीं है दूसरी बारी की। लेकिन फिर ऐसे में क्या होने लग गया कि ये सर्कुलर के तहत सेकेंड जो आप Stamp duty भर रहे हो वो Stamp duty आपको भरनी पड़ रही थी लगभग कंस्ट्रक्शन कॉस्ट का 5 टक्का।
जो भी रिटेन्ड एरिया रहेगा, जो भी आपको एडिशनल एरिया मिलेगा, मतलब आपका अगर फ्लैट 500 स्क्वायर फीट का बिल्डर ने रीडेवलपमेंट कर दिया और आपको 600 स्क्वायर स्क्वायर फीट का या 700 स्क्वायर फीट का फ्लैट दे दिया, तो फिर आपको उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कॉस्ट पे आपको भरना पड़ता था पाँच टक्का आपको Stamp duty देनी पड़ रही थी। तो उसी के चलते पिटीशन बॉम्बे हाईकोर्ट में दाखिल हो गया। पिटिशनर का ऐसा मानना है कि अगर ओनर जो ओरिजिनल डेवलपमेंट एग्रीमेंट का पार्ट है, तो फिर ये जो डॉक्यूमेंट अभी बनाए जाते हैं, अलोकेशन किया जाता है ओनर को फिर से, मतलब नए से बिल्डिंग बना के फिर से ओनर को घर दिए जाते, तो उसके लिए आप फिर एक बार Stamp duty क्यों मांगते हो? पिटिशनर ने ऐसा बोला है कि महाराष्ट्र स्टैम्प एक्ट का सेक्शन चार के खिलाफ ये सर्कुलर इशू किए गए हैं, क्योंकि सारे के सारे एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स है। मतलब अभी अगर आपने डेवलपमेंट एग्रीमेंट एंटर कर दिया है, उसके ऊपर Stamp duty भरी है, तो फिर नए से बिल्डिंग बनने के बाद फिर फ्लैट के अलोकेशन के टाइम आप Stamp duty कैसे क्या ले सकते हो? आप डबल Stamp duty ले रहे हो और ये तो सिर्फ एक्स्ट्रा एंसिलरी डॉक्यूमेंट है, सिर्फ अलोकेशन किया जाता है, तो उसके खिलाफ आप ऐसे पैसे कैसे दे सकते हो, कैसे मांग सकते हो आप Stamp duty इनफैक्ट। तो इसी के चलते इन्होंने ऐसा बोला है कि ये जो एंटायर एग्रीमेंट होती है, डेवलपमेंट एग्रीमेंट या फिर एग्रीमेंट फॉर पीएए, ये जो होते हैं ये एक ही ट्रांजैक्शन होता है। एक बार Stamp duty भर दी तो वापस से Stamp duty मांगने की जरूरत नहीं है, ऐसा पिटिशनर का कहना है। अब बॉम्बे हाईकोर्ट में यह केस सुनवाई को गया है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने जो पिटिशनर है आदित्य बिल्डर्स, इनको ऐसा बोला है कि आप तीन पिटिशन है अलग अलग सत्ताईस सत्ताईस लाख के, इनको ऐसा बोला है चालीस लाख रुपए का आप डिपॉजिट जमा करके रखो। बॉम्बे हाईकोर्ट ये केस का जो सुनवाई है वो तीन फरवरी 2022 को करने वाली है अर्जेंट बेसिस पे, क्योंकि बॉम्बे हाईकोर्ट का मानना है कि ये जो इशू है ये महाराष्ट्र में जो भी प्रोजेक्ट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट हो रहे हैं, तो उसके रिलेटेड Stamp duty का प्रोजेक्ट है, तो ये केस है, तो ये इसमें बहुत सारे रीडेवलपमेंट सोसाइटी के जो प्रोजेक्ट है वो अफेक्ट हो सकते हैं। तो ये केस बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना जा रहा है महाराष्ट्र राज्य के लिए, क्योंकि ये इतना इम्पोर्टेंट केस है क्योंकि महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा रीडेवलपमेंट के प्रोजेक्ट बनते रहते हैं और उसमें Stamp duty लाइबिलिटी भी आती रहती है। तो उसी के चलते बॉम्बे हाईकोर्ट ने इंटरिम ऑर्डर भी पास किया है। इंटरिम ऑर्डर पास किया, उन्होंने ऐसा बोला है कि फिलहाल जो भी Stamp duty के अगर आप किसी को कंपल्स ना करो Stamp duty भरने के लिए, तीन फरवरी को हम फाइनल फैसला लेने वाले हैं ये केस का। तो आपकी इस बारे में क्या राय है हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप अपना ख्याल रखिएगा। अगर आप काम के लिए बाहर निकल रहे हो तो आप अपने आप को सैनिटाइज ज़रूर करिएगा। Take care, have a nice day.